गोवा में चल रहे तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव ने कश्मीर फाइल्स को फिर से सुर्खियों में ला दिया है। ज्यूरी के अध्यक्ष ने इस फिल्म के विरोध में जो बातें कही, उससे अक्सर भारत विरोधी बयान देने वाले, ट्वीट करने वाले लोग फिर से सक्रिय हो गए हैं और उन्होंने ट्वीट देना शुरू कर दिया है। The Kashmir files अपने रिलीज के समय से ही चर्चा में रही है। गोवा में तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के जूरी ने फिल्म कश्मीर फाइल्स की निंदा की। यह फिल्म 1990 में कश्मीर घाटी में कश्मीरी पंडितों के खिलाफ हुए नरसंहार के बारे में बताती है। इजरायली फिल्मकार Nadav Lapid ने इसे प्रचार और अश्लील फिल्म करार देते हुए कहा कि महोत्सव में फिल्म की स्क्रीनिंग देखकर वे सभी परेशान और स्तब्ध थे। यहाँ पंद्रह फिल्में चलाई गई, जिनमें से चौदह तो ठीक थी, लेकिन ये पंद्रहवीं फिल्म यहाँ के लिए अनुपयुक्त थी। उन्होंने कहा, ऐसी प्रतिष्ठित फिल्म समारोह में यह फिल्म नहीं होनी चाहिए थी। सूचना प्रसारण मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री भी इस समारोह में मौजूद थे और उनके सामने ही उन्होंने ऐसी बातें कही। अपनी बात कहते हुए उन्होंने कहा कि यह एक त्यौहार के जैसा मंच है और यहाँ मैं खुलकर चर्चा कर सकता हूँ, इसलिए ये बातें कह रहा हूँ। उनके इन बातों के बाद से ही सभी विरोधी सक्रिय हो गए हैं। Anupam Kher, मिथुन चक्रवर्ती और पल्लवी जोशी जैसे कलाकारों से अभिनीत विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित यह फिल्म पिछले सप्ताह पैनोरमा खंड में प्रदर्शित हुई थी। इस फिल्म की प्रशंसा स्वयं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने की थी। साथ ही कई राज्यों में यह फिल्म टैक्स फ्री कर दी गई थी, जिस कारण इसे भाजपा के समर्थन वाली फिल्म बता दिया गया। कश्मीरी पंडितों के बात करने वाले इस फिल्म के डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने विदेशी मीडिया द्वारा उनकी और उनकी फिल्म के खिलाफ इसे एक अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक अभियान बताया और उन्होंने दावा किया कि यही कारण था कि मई महीने में विदेशी संवाददाता क्लब और प्रेस क्लब ऑफ इंडिया द्वारा उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को रद्द कर दिया गया था। द कश्मीर फाइल्स मार्च महीने की शुरुआत में रिलीज हुई थी और इसने बॉक्स ऑफिस पर सफलता के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। नदाव के इस बयान के बाद एक ओर जहां कई भारत विरोधी एक्टिव हो गए, तो वहीं इस बयान के विरोध में इजराइल के महावाणिज्यिक दूत ने नदाव की बातों से अपनी असहमति व्यक्त की। उन्होंने कहा कि उन्होंने यह फिल्म स्वयं देखी है और जैसा नदाव ने कहा है ऐसा उन्हें कुछ भी नहीं लगा है। परंतु इस बात के बाद भी कई विरोधी सक्रिय हो गए और तब से ही इस फिल्म के विरोध में ट्वीट आने शुरू हो गए हैं। ट्वीट में न सिर्फ फिल्म के विरोध में बातें कही जा रही हैं, बल्कि इसे समारोह में दिखाने के औचित्य पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। हालांकि ऐसी बात कहने वाले नदाव, जिन्होंने आज तक सिर्फ चार फिल्में बनाई हैं, को इजराइल और फिलिस्तीन का संघर्ष नहीं दिखाई देता है, जहां का विवाद विश्व प्रसिद्ध है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इजरायली प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने न सिर्फ अपनी दोस्ती बल्कि भारत और इजरायल की मित्रता को बढ़ाने का भी कार्य किया है, जो शायद कई लोगों को पसंद नहीं आ रहा। The community analytics of global media coverage of events के अनुसार विदेशी मीडिया कई दिनों से भारत विरोधी कार्य कर रही है। लगभग 3000 से अधिक लेखों को कवर करते हुए पेपर ने खुलासा किया कि मुस्लिम, गाय, नफरत, हिंसा, दंगा जैसे शब्दों को सनसनीखेज बनाते हुए के विरोध में नकारात्मक प्रचार किया जा रहा है और कहीं यह बयान इसी दिशा में तो नहीं है। कहीं यह फिल्म का विरोध ना होकर भारत का विरोध तो नहीं है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विरोध तो नहीं है और भारत की बढ़ती साख का विरोध तो नहीं है।